Hello students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल gaur classes पर। तो बच्चों, जिस तरह का प्यार और सपोर्ट आपको इस चैनल को मिल रहा है, तो उम्मीद करूंगा कि वो प्यार और सपोर्ट आप आगे भी ऐसे ही बनाए रखें। और चैनल का कंटेंट अगर आपको पसंद आता है तो आप अपने दोस्तों को भी ज़रूर शेयर करें, उन्हें भी बताएं चैनल के बारे में। और साथ ही, अ, वीडियो पसंद आता है तो लाइक करें। अगर आपको कुछ चीज़ पसंद नहीं आती है, कुछ प्रॉब्लम है, तो आप मुझे कमेंट बॉक्स में बता सकते हैं। कोशिश करेंगे हम लगातार इसमें सुधार करने की। तो हमने जैसे स्टार्टिंग की जो वीडियोस थी उसमें और इसमें धीरे-धीरे हमने काफ़ी सुधार करने की कोशिश करी है। बैकग्राउंड नॉइज़ भी अब आपको I think आता नहीं होगा, अगर आता भी होता बहुत माइनर आता होगा। आ, तो ऐसे ही धीरे-धीरे आप सजेशन देते रहेंगे, मैं कोशिश करूँगा उन सबको अप्लाई करने की। तो आज के इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं circles. एक्चुअली जो स-, जो आपके पास बुक है उसमें जो चैप्टर है उसका नाम है circles एंड पैराबोला। लेकिन क्योंकि पैराबोला आपके सिलेबस से इस साल डिलीट हो गया है तो हम अब सिर्फ circles की अभी अब बात करेंगे। अब circles के बारे में अगर मैंने कई बार नोटिस किया है, बहुत से बच्चों से पूछता हूँ कि सर्कल क्या है, तो मोस्ट ऑफ the student का आंसर क्या होता है, आप भी अपने मन में सोच सकते हैं कि सर्कल क्या है, और हो सकता है आपका आंसर जो मैं बता रहा हूँ उसी से मैच करे। कुछ बच्चे कहते हैं सर्कल सर एक गोला होता है, एक सर्कल, वो सर्कल होता है। कुछ कहते हैं सर्कल के अंदर सर सेंटर होता है, सर्कल अंदर के, सर्कल के अंदर रेडियस होता है। अब उनसे पूछ लिया जाए कि भाई रेडियस क्या होता है, डायमीटर का डबल होता है। तो मोस्टली बच्चे यही आंसर देते हैं, बहुत कॉमन आंसर है, तो हो सकता है आप में से भी बहुत से लोगों ने यही सोचा हो। तो पहले मैं सर्कल की आपको डेफिनेशन के बारे में बात करता हूँ कि जब आप मैथमेटिक्स पढ़ रहे हैं तो आपको इन चीज़ों की डेफिनेशन भी अगर पता होती है तो बहुत अच्छी बात है। अगर मैथमेटिक्स के आप स्टूडेंट हो, आपसे पूछे भी सर्कल क्या है आपका, तो गोला होता है सर्कल। अरे ये तो कोई भी बताता है कि सर्कल गोला होता है, लेकिन आप मैथ्स पढ़ रहे हो तो आपको पता होना चाहिए सर्कल क्या होता है। Circle is set of all points in a plane, each of which is at a constant distance from a fix point in the plane. मतलब क्या हुआ कि ये कहता है कि एक प्लेन के अंदर कोई एक फिक्स पॉइंट है। अभी हम इसको मिटा देते हैं। अब इस प्लेन के अंदर एक फिक्स पॉइंट है, वो फिक्स पॉइंट जो होता है उसको हम लेते हैं यहाँ पर, ठीक है। अब ये कहता है कि इस फिक्स पॉइंट से कांस्टेंट डिस्टेंस पर, कांस्टेंट मतलब सेम डिस्टेंस पर, तो यहाँ से सपोज मान लो कि 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है, इस पॉइंट से यहाँ तक 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है। अब ये 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस ही रखना है इस पॉइंट से, तो ये पॉइंट हमने लिया, ये भी 2 सेंटीमीटर का डिस्टेंस है। इस तरह से जितने भी हमने यहाँ पॉइंट लिए वो सारे क्या कर रहे हैं, इस वाले पॉइंट से 2 सेंटीमीटर के डिस्टेंस पर है। अब आप इन सारे पॉइंट्स को अगर आप ज्वाइन करोगे ना, तो इनसे जो फिगर आपको मिलेगी वो फिगर होती है सर्कल। ये होती है सर्कल की डेफिनेशन। और ये जो फिक्स पॉइंट आता है, इस फिक्स पॉइंट को हम बोलते हैं सेंटर। और जो ये आपके पास ये पूरी जो आर्क बन जाती है, इस आर्क को आप बोलते हैं सर्कमफ्रेंस और सेंटर से लेकर सरकमफ्रेंस तक का जो ये डिस्टेंस होता है, फिक्स डिस्टेंस, इसको हम बोलते हैं रेडियस। तो रेडियस अगर आपसे पूछी जाती है तो रेडियस ये नहीं कहता कि रेडियस डायमीटर का डबल होता है। Radius is a fix distance from centre of circle to the circumference of circle, it is called radius. तो आई थिंक अब आपको ये देखने के बाद सर्कल के बारे में पता लग गया होगा, सर्कल को आप डिफाइन इजीली कर पाएंगे कि सर्कल क्या होता है। तो अब हम अपने टॉपिक पर आते हैं कि यहाँ पर आपको सर्कल की कुछ इक्वेशंस बनानी है या इक्वेशन की हेल्प से आपको सेंटर निकालना है, रेडियस निकालना है। तो सबसे पहली जो सिचुएशन है उसमें हम लेते हैं कि अगर आपके पास सर्कल में ये जो सेंटर है ये मान लो दिया हुआ है ज़ीरो ज़ीरो, ठीक है। अब सर्कल जिस पॉइंट से पास हो रहा है, जब हम इक्वेशन बनाते हैं तो हम एक कॉमन पॉइंट लेते हैं, जनरल पॉइंट लेते हैं, जिसको हम डिनोट करेंगे यहाँ पर एक्स वाई से, क्योंकि सर्कल क्या होता है, प्लेन फिगर होती है, उसके अंदर जो कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री जो होती है उसमें टू डायमेंशनल होती है। तो हमने ये पॉइंट लिया एक्स वाई। अब ये अगर सेंटर इसका ज़ीरो ज़ीरो है तो यहाँ से देखो आपने इसका डिस्टेंस निकालना है। इसका डिस्टेंस निकालने के लिए आप यूज़ करेंगे यहाँ पर डिस्टेंस फार्मूला जो हमने स्ट्रेट लाइन में पढ़ा था। तो इसका अगर हम डिस्टेंस फार्मूला निकालें तो क्या बनेगा, x माइनस ज़ीरो इसका होल स्क्वायर प्लस में y माइनस ज़ीरो इसका whole square is equals to, ये क्या आपके पास ये रेडियस है, इक्वल्स टू में रेडियस। अब यहाँ पर क्या करते हैं, हम दोनों साइडों का स्क्वायर कर देते हैं, तो स्क्वायर करने से ये रूट खत्म हो जाएगा, आपके पास यहाँ बचेगा x square plus y square equals to r square. ये आपकी एक इक्वेशन बनेगी, इसको हम बोलते हैं स्टैंडर्ड फॉर्म और सिंपलेस्ट फॉर्म, स्टैंडर्ड फॉर्म या फिर सिंपलेस्ट फॉर्म। इसमें आपका सर्कल का सेंटर कहाँ है, सेंटर यहाँ पर जीरो जीरो पे है, तब आपकी ये इक्वेशन बन जाएगी। लेकिन ज़रूरी तो नहीं है कि सेंटर हमेशा जीरो जीरो पर है, सेंटर कहीं भी हो सकता है। अगर हम सेंटर को शिफ्ट कर देते हैं कहीं और भी, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, आपने सेंटर को ज़ीरो ज़ीरो से हटा के कहीं और शिफ्ट किया। तो सेंटर को नॉर्मली हम क्या करते हैं, किस पॉइंट से डिनोट करते हैं, एच और के पॉइंट से डिनोट करते हैं। ये सर्कल का सेंटर है एच के और ये जनरल पॉइंट है आपके पास एक्स वाई। अब फिर करना वही, आपको डिस्टेंस फार्मूला यूज़ करना है। अब डिस्टेंस फार्मूला आप यहाँ पर यूज़ करोगे तो इसको आप कैसे लिखेंगे, x माइनस एच का स्क्वायर प्लस y माइनस के का स्क्वायर इक्वल्स टू में ये फिर वही स्क्वायर रूट कर देंगे, ये आ जाएगा आपके पास आर। तो अब यहाँ से स्क्वायरिंग बोथ साइड करेंगे तो ये बन गया x माइनस एच का स्क्वायर प्लस y माइनस के का square equals to r square. इस फॉर्म को बोलते हैं हम इसकी सेंट्रल फॉर्म, ज़्यादातर हम ये यूज़ करेंगे सेंट्रल फॉर्म इसकी।
ठीक है, अगर यहाँ पर कई बार ऐसा भी होगा कि आपको, अ, सेंटर नहीं दिया जाएगा, सेंटर नहीं दिया जाएगा, फिर भी आपको सर्कल की इक्वेशन बनानी पड़ेगी। तो उस केस में क्या होगा, आपको कम से कम दो पॉइंट दिए जाएंगे ऐसे डायमेट्रिकल पॉइंट। ये सर्कल का जो डायमीटर है इसके आपको कोऑर्डिनेट दे दिए, ये कह दिया भाई एक्स वन वाई वन है, ये पॉइंट कह दिया x two and y two है। अब एक जैसे हम जनरल पॉइंट ले रहे हैं एक्स वाई, ऐसे एक जनरल पॉइंट आप कहीं भी ले लो, ये मान लो आपने ले लिया एक्स वाई। अब ये क्योंकि सेमी सर्कल है तो सेमी सर्कल में यहाँ पर जो एंगल बनेगा वो 90 डिग्री का एंगल होगा। तो जो स्लोप का कंसेप्ट होता है, स्लोप के कंसेप्ट आप यहाँ पर यूज़ करके यहाँ पर इक्वेशन हम बना सकते हैं। मैं यहाँ पर उसके उसमें नहीं जाऊँगा, प्रूफ में नहीं जाऊँगा, बस आप ये समझ लें कि भाई इस लाइन का स्लोप निकालेंगे, इस लाइन का स्लोप निकालेंगे, दोनों स्लोप का प्रोडक्ट माइनस वन होता है, उसको यूज़ करके हम यहाँ से हम बनाएंगे, इसको हम बोलते हैं डायामीटर फॉर्म। तो यहाँ से क्या बनेगी, x minus x one into में y x minus x two plus y minus y one into में y minus y to. ये जो फॉर्म बनेगी ये आपकी बन कहलाएगी, इसको हम बोलते हैं डायमीटर फॉर्म। ठीक है, डायामीटर फॉर्म। तो अगर आपको ये देखो दो डायमीटर दिए हुए हैं तो डायमीटर से वो कह रहा है कि आप सीधा, आप रेडियस निकालने के बजाय आप सीधा ये अप्लाई भी कर सकते हो। नहीं याद रहती कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप यहाँ से डिस्टेंस निकालो, डिस्टेंस निकाल के आपके पास डायमीटर आ जाएगा, डायमीटर का हाफ करेंगे उसका रेडियस आ जाएगा, प्लस इसका सेंटर कैसे निकाल लेंगे भाई, मिड पॉइंट से निकाल देंगे, क्योंकि जो डायमीटर होता है डायमीटर का मिड पॉइंट क्या होता है, सेंटर ही तो होता है। तो अगर आपके पास ये दो कोऑर्डिनेट दे दिए तो आप उससे सेंटर निकाल सकते हो, सेंटर निकल गया, आपका रेडियस निकल गया, इक्वेशन बन गई। तो कोई टेंशन नहीं है कि ये आपको याद करनी है या नहीं करनी है, मैं आपको बस बता रहा हूँ अलग-अलग तरीके से कैसे हो सकती है। ज़रूरी नहीं कि हम सारी यूज़ करेंगे, सबसे ज़्यादा जैसे मैंने बताया कि ये वाली फॉर्म आपको सबसे ज़्यादा यूज़ करनी है। उसके बाद एक होती है फिर जनरल फॉर्म। इस जनरल फॉर्म में क्या होता है, ये जो इसमें जो सेंट्रल फॉर्म होती है इसी को हम यूज़ करते हैं। इसका मान लो हम स्क्वायर करके उसको एक्सपेंड करें तो ये बनेगा एक्स स्क्वायर और minus two h x plus में h square y square minus two k y plus में के स्क्वायर is और आर स्क्वायर को भी आप इधर ही ले आओ, ये हो गया आपके पास। अब यहाँ से हम क्या करते हैं, ये x square plus y square इसको इकट्ठा कर देते हैं, minus two h x minus two k y plus में h square k square minus r square equals to zero. इस फॉर्म इक्वेशन को इस फॉर्मेट में लिख लेते हैं। अब इस इक्वेशन को आप ऐसे भी लिख सकते हो, it can be written as It can be written as x square plus y square plus में two g x plus two h y plus में c is equals to zero. अब यहाँ से देखो दोनों इक्वेशन को आप कंपेयर करोगे तो जो x वाली टर्म है, x वाली जो टर्म है यहाँ पर और यहाँ पर, तो two g minus two h के बराबर आ रहा है, यानी यहाँ से आप g की वैल्यू निकालेंगे तो आ जाएगी आपके पास माइनस एच, और अगर यहाँ से आप निकालेंगे किसकी वैल्यू, एच की वैल्यू निकालेंगे, सॉरी यहाँ पर एच नहीं यूज़ करते, एच तो ऑलरेडी यूज़ हो रखा है, तो यहाँ पर नॉर्मली एफ यूज़ करते हैं। तो यहाँ से अगर आप एफ की वैल्यू निकालेंगे तो एफ आ जाएगा आपके पास माइनस के, और ये जो सी है, सी की वैल्यू क्या हो गई, ये हो गई, तो सी आपका क्या बन गया, एच स्क्वायर प्लस में k square minus r square. अब जी और एच की वैल्यू तो आपके पास यहाँ पर एच की वैल्यू क्या है, माइनस जी है, के की वैल्यू क्या है, माइनस एफ है, तो उसको आप यहाँ पर पुट करेंगे तो सी आपके पास क्या बन जाएगा, सी बन रहा है यहाँ पर आपके पास जी स्क्वायर प्लस में f square minus r square. अब यहाँ से आप आर की वैल्यू निकालेंगे, आर स्क्वायर को उधर लाएंगे, सी को उधर ले जाएंगे, तो आर स्क्वायर की वैल्यू बन जाएगी जी स्क्वायर प्लस में एफ स्क्वायर माइनस सी। अब यहाँ से आर मेरे को निकालना है तो क्या हो जाएगा, इसका हो जाएगा स्क्वायर रूट। तो आर की वैल्यू आपके पास क्या आ जाएगी, यानी जो सर्कल का रेडियस होगा उस रेडियस की वैल्यू आप ऐसे निकाल सकते हैं, जी स्क्वायर प्लस में एफ स्क्वायर माइनस सी। लेकिन एक कंडीशन यहाँ पर आपको ध्यान रखनी पड़ेगी, ये जो g square plus c square minus c है, इसकी जो वैल्यू है वो हमेशा जी स्क्वायर प्लस में एफ स्क्वायर माइनस सी, इसकी वैल्यू ग्रेटर देन ज़ीरो के बराबर होनी चाहिए। तब ये कंडीशन में आप ये कह सकते हो कि सर्कल का जो रेडियस है वो ये आएगा और इसका जो सेंटर है वो आ जाएगा माइनस जी और माइनस के, ठीक है, क्योंकि यहाँ पर एच की वैल्यू क्या है, माइनस जी, यहाँ पर के की वैल्यू क्या है, माइनस एफ। तो सेंटर क्या है हमारा, एच और के। तो यहाँ पर एच और के जो सेंटर है इसको आप लिख सकते हो माइनस जी और माइनस एफ के बराबर। तो सेंटर और जब हम निकालेंगे रेडियस तो हम इस तरीके से भी निकालेंगे, हम इस तरीके से भी निकालेंगे, फिर डिपेंड आपके ऊपर करता है भाई आपको कौन सा तरीका अच्छा लग रहा है उस तरीके को आप यूज़ करो। दोनों तरीके ठीक होंगे, दोनों से आपको पूरे के पूरे नंबर मिलेंगे, एक भी नंबर आपका नहीं कटेगा। तो यहाँ पर जो इक्वेशंस थी वो हमने यहाँ डिस्कस कर लिया, थोड़े से इसके क्वेश्चंस कर लेते हैं ताकि आपको पता लगे भाई इन इक्वेशंस को अप्लाई कैसे करना है। तो एक्सरसाइज 18.1 स्टार्ट करते हैं। तो फर्स्ट क्वेश्चन में आपसे पूछता है कि find the equation of circle whose centre is this and radius is this. तो फर्स्ट पार्ट में कहता है भाई सेंटर इसका 0 2 है और रेडियस 2 है। तो जो जनरल इक्वेशन है सर्कल की, जो सेंट्रल फॉर्म है, हम उसको यूज़ करते हैं यहाँ पर। तो सेंट्रल फॉर्म के अकॉर्डिंग क्या था, equation of circle क्या होती है, equation of circle x minus h का स्क्वायर प्लस में y minus k square equals to में आर का स्क्वायर।
ठीक है, यहाँ वैल्यू तो बाद में पुट करेंगे, आर का स्क्वायर। तो ये आपने यहाँ पर पुट कर दिया। अब पुट करने के बाद आपके पास देखो एच की वैल्यू भी दी हुई है, के की वैल्यू भी दी हुई है, वो दोनों बस आपको यहाँ पर पुट कर देनी है। एच की वैल्यू क्या आपके पास जीरो है, तो ये आ गया एक्स माइनस जीरो का स्क्वायर, के की वैल्यू टू है, आर की वैल्यू भी टू है। इसको एक्सपेंड कर देते हैं, ये हो गया एक्स स्क्वायर प्लस में y square minus four y plus four equals to four. Four से फोर कैंसिल, इक्वेशन आ गई आपकी x square plus y square minus four y is equals to zero. ये सर्कल की इक्वेशन आ गई। सेम चीज़ आपको यहाँ पर करनी है, सेंटर इस बार माइनस थ्री दिया हुआ है, तो यहाँ पर जब आप पुट करोगे तो इक्वेशन क्या बनेगी, एक्स, ये ऑलरेडी माइनस है तो एक्स माइनस थ्री, या आप डायरेक्टली सीधा एक्स प्लस थ्री लिख सकते हो, प्लस में y minus two का स्क्वायर इक्वल्स टू are का स्क्वायर। तो ये देखो ये x plus three हो जाएगा। ये करने के बाद फिर हम यहाँ पर इसको एक्सपेंड कर देंगे, तो ये बनेगा आपके पास x square six x nine y square four y plus four, sixteen को अभी आप इधर ले आओ, तो इक्वेशन बन गई आपकी x square plus y square plus six x minus four y, nine plus four thirteen, इसको सॉल्व करोगे उसके साथ तो ये हो जाएगा माइनस थ्री। डायरेक्टली लिख देते हैं आंसर, ये आपकी इसकी इक्वेशन आ जाएगी। ऐसे इसके जो सेकंड और थर्ड पार्ट, सॉरी थर्ड और फोर्थ पार्ट है, उसमें सेंटर दिया है one by two, one by four और रेडियस दिया है वन बाई ट्वेल्व। तो ऐसे आप यहाँ पर पुट करेंगे, सिंप्लीफाई करेंगे। फोर्थ पार्ट में आपको समझा देता हूँ। सेंटर इसमें कहता है माइनस ए और माइनस बी है। अब तो सेंटर क्या है यहाँ पर, माइनस ए और माइनस बी, और जो इसकी रेडियस है वो आपको दी हुई है square root of a square minus b square. तो आप फिर से यही कर, काम करो यहाँ पर एक्स, अब क्योंकि ये ऑलरेडी माइनस है जैसे हमने यहाँ पर किया था, तो डायरेक्टली अब मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ x plus a y plus b is equals to r का स्क्वायर। Are की वैल्यू आपके पास ये है और इसका करना है आपको स्क्वायर। अब यहाँ पर एक्सपेंड कर दो, ए का square two a b plus में बी का स्क्वायर, ऐसे यहाँ पर इसको एक्सपेंड कर देते हैं। अब राइट हैंड साइड में इसका आप स्क्वायर करोगे तो रूट से स्क्वायर खत्म हो जाता है, a square minus b square आ गया, ए स्क्वायर से ए स्क्वायर हो जाएगा कैंसिल। सारी टर्म्स को एक तरफ इकट्ठा कर देते हैं, आपका आंसर बन जाएगा x square plus y square plus में टू ए एक्स प्लस में टू बी वाई, इस माइनस बी स्क्वायर को इधर ला के इसके साथ ऐड कर देते हैं, ये बन जाएगी आपके पास ये इक्वेशन, ये आपका आंसर आ जाएगा। तो I think ये तीनों ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गए, इजीली आप लोग कर पाएंगे। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड की बात करते हैं। सेकंड में आपको क्या कहता है ये, सेकंड क्वेश्चन में आपको इक्वेशन बनानी है सर्कल की, तो वही काम है, सर्कल की इक्वेशन बनानी है और सेंटर कहता है eight minus six and which passes through the point five minus two. अब यहाँ पर क्वेश्चन को एक बार ध्यान से समझ लेंगे, क्वेश्चन आपके समझ में आ गया तो बड़े आराम से आप इसके आंसर कर पाएंगे।
तो अब यहाँ क्वेश्चन में ये कह रहा है कि भाई सर्कल जो आपका उसका सेंटर तो आपको दिया हुआ है एट माइनस सिक्स, ये सर्कल का सेंटर आ गया एट माइनस सिक्स, और ये कहता है कि ये कहाँ से पास कर रहा है, ये फाइव माइनस टू से पास कर रहा है। अब सर्कल की इक्वेशन बनाने के लिए एक चीज़ हमेशा ध्यान रखो, सर्कल की जब भी इक्वेशन बनानी है आपके पास दो चीज़ होनी चाहिए, एक सेंटर होना चाहिए और रेडियस होना चाहिए। तो यहाँ पर सेंटर तो आपको दिया हुआ, रेडियस नहीं दिया हुआ, लेकिन आपको ये दो पॉइंट तो दिए हुए ना, इनसे रेडियस निकाल दो ना भाई, क्योंकि यहाँ से फिक्स पॉइंट से यहाँ से लेकर यहाँ तक जो डिस्टेंस आएगा वो क्या होगा, रेडियस ही तो होगा। तो आप रेडियस की वैल्यू यहाँ पर आप निकालोगे क्वेश्चन नंबर सेकंड में, तो रेडियस आपके पास क्या बनेगा, square root of five minus eight plus में माइनस टू प्लस सिक्स। इसको सिंप्लीफाई कर दो आप, यहाँ five minus eight three, three का स्क्वायर नाइन, ये आ गया फोर, फोर का स्क्वायर सिक्सटीन, ट्वेंटी फाइव, यानी रेडियस आ गया इसका फाइव। अब रेडियस जब आपको मिल ही गया, सेंटर ऑलरेडी क्वेश्चन में दे रखा है उसने, तो अब रह गया गया EQUATION of circle बनानी है। तो EQUATION of circle क्या होगी, अभी जब हमने फार्मूला यूज़ किया था एक्स माइनस एच, एच की जगह ये है आपके पास, वाई प्लस माइनस में के, और के की वैल्यू जो ऑलरेडी माइनस है तो प्लस हो जाएगा। बस साइनों का ध्यान रखना, बाकी तो उसमें कुछ है ही नहीं। आर की वैल्यू ये आ गई, इसको एक्सपेंड करो, माइनस सिक्सटीन एक्स प्लस में sixty four y square plus में twelve y plus thirty six equals to twenty five. अब सारी टर्म एक तरफ इकट्ठी करो तो ये बन जाएगा x square plus y square minus sixteen x plus में ट्वेल्व वाई। अब सिक्सटी फोर थर्टी सिक्स दोनों को प्लस करेंगे तो हंड्रेड आ गया, हंड्रेड में से ट्वेंटी फाइव माइनस कर दोगे तो आपके पास आ जाएगा सेवेंटी फाइव, ये आपका आंसर आ जाएगा। थर्ड क्वेश्चन में भी आपको इक्वेशन बतानी है सर्कल की। अब यहाँ कहता है whose centre lies on the negative direction of y axis. Centre कहाँ पर लाई कर रहा है, negative direction of y axis. मतलब ये हो गया, फिगर एक बार समझ लो, ये आपके पास जैसे एक्सिस हो गए, तो सर्कल का जो सेंटर है वो negative direction of y axis, मतलब ये हो गया, यहाँ पर कहीं लाई कर रहा है, यहाँ सेंटर हो गया आपका। At a distance of three unit from origin, origin से तीन यूनिट के डिस्टेंस पर है, and whose radius is four unit. अब ये ओरिजिन से तीन यूनिट के डिस्टेंस पर है, मतलब यहाँ से ये जो डिस्टेंस है ये तीन यूनिट का है, तो इसका मतलब इसका जो सेंटर है वो क्या बन गया, सेंटर आपका क्या बन गया यहाँ पर जीरो माइनस थ्री, क्योंकि क्या कह रहा है ओरिजिन से तीन यूनिट के डिस्टेंस पर है और नेगेटिव डायरेक्शन में है। अब नेगेटिव डायरेक्शन में है तो भाई वाई एक्सिस पर हो गया, और इसका जो पॉइंट है यहाँ पर क्या आ जाएगा जीरो माइनस थ्री, तो वो बन गया सेंटर। और रेडियस को आपको क्लियरली बता ही रहा है कि जो रेडियस है वो फोर है, तो अब रह क्या गया, कुछ नहीं रह गया ना भाई। जैसे यहाँ पर आपने आर निकाल ली थी, सेंटर दे ही रखा था, तो बस आपको क्या करना है, EQUATION of circle बनानी है, एक्स माइनस जीरो प्लस में वाई प्लस थ्री का whole square equals to r का स्क्वायर। सिंप्लीफाई कर देते हैं, तो ये आ गया और यहाँ सिक्सटीन, सबको इकट्ठा कर दो, x square plus y square plus में सिक्स वाई, इसमें से इसको माइनस करेंगे, ये आपका आंसर आ जाएगा। ठीक है, आंसर अपना मैच भी कर लेते हैं, x square plus y square plus six y minus seven is equals to zero. तो क्वेश्चन नंबर फोर्थ पे चलते हैं। फोर्थ में भी क्या करना है, आपको इक्वेशन ही बनानी है। उसमें कहता है कि find the equation of circle which has the point minus two three and zero minus one as opposite end of a diameter. अब ये आपको डायमीटर के अपोजिट एंड दे दिए, अब अपोजिट एंड दे दिए तो इसको जो हमने डायमेट्रिक फॉर्म करी थी आप उससे भी कर सकते हैं। मैं आपको दोनों तरीके से बता देता हूँ आप कैसे कर सकते हैं। जो आपको एग्जाम में याद आ जाए अच्छे तरीके से, जिस तरह समझ में आ जाए वो आप कर देना। तो ये कह रहा है एक सर्कल आपको दे दिया, इसका जो डायमेट्रिक जो पॉइंट है वो आपको दे दिया माइनस टू थ्री और ये हो गया ज़ीरो माइनस वन। ठीक है, ये एक्स वन हो गया, ये वाई वन हो गया, वो एक्स टू हो गया और वाई टू हो गया। तो जो डायमीटर फॉर्म थी, इस डायमीटर फॉर्म में हमने क्या पढ़ा था कि भाई इसकी जब इक्वेशन बनाते हो तो उसमें क्या होता है, एक्स माइनस एक्स वन और इंटू में एक्स माइनस एक्स टू, फिर क्या करते हैं प्लस में y minus y one into में वाई माइनस वाई टू। तो आप यहाँ पर ये वाला फार्मूला लगा दो, तो फार्मूला क्या बना, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ है I think, ये क्वेश्चन नंबर सॉरी फोर्थ है। तो इस फोर्थ क्वेश्चन में हम क्या बना रहे हैं, x minus x one into में x minus x two plus में वाई माइनस में वाई वन इंटू में वाई माइनस वाई टू। अगर आपको डायमीटर के अपोजिट पॉइंट दे रखे हैं तो डायरेक्ट इक्वेशन कैसे बनेगी वो चीज़ समझा रहा हूँ। तो अब यहाँ पर आपको क्या करना है, x minus एक्स वन ये ऑलरेडी माइनस है, प्लस टू आ गया, x माइनस एक्स टू वो एक्स टू हो गया आपका जीरो, प्लस में y minus y one, y minus y one और y माइनस वाई टू। इसको सिंप्लीफाई करते हैं, x को इन दोनों से मल्टीप्लाई करेंगे, एक्स स्क्वायर प्लस में टू एक्स आ गया, यहाँ से इन दोनों को करते हैं y square plus y minus three y minus three equals to zero. तो इक्वेशन बन गई x square plus y square plus में two x minus two y minus three is equals to zero. ये हमारा आंसर आ जाएगा। आंसर चेक कर लेते हैं एक बार, आंसर हमारा बिल्कुल ठीक आ गया। अब यहाँ से मान लो सपोज आपको ये फॉर्म याद नहीं रहती है तो आपको क्या करना है भाई, आपके पास डायामीटर दिया हुआ है, डायामीटर का हाफ कर दोगे, यानी इसका जो डिस्टेंस फार्मूला से डिस्टेंस निकाल लोगे रेडियस आ जाएगा, और इसका सेंटर निकाल लो। सेंटर आप कैसे निकालोगे, मिड पॉइंट फार्मूले से, एक्स वन प्लस में x two divided by two करोगे तो ये माइनस वन आ जाएगा, थ्री माइनस वन टू हो गया, टू को उससे डिवाइड करोगे तो सेंटर आपका ये आ गया, और जो भी इसका डिस्टेंस आएगा उसका हाफ कर दोगे वो रेडियस आ जाएगा। फिर जो हमने पीछे के क्वेश्चन किए उस तरह से आप पुट कर दो डायरेक्टली, आपके पास इक्वेशन सर्कल की तैयार। समझ में आ गई बात।
क्वेश्चन नंबर हम देखते हैं फिफ्थ। फिफ्थ क्वेश्चन में कहता है does the point minus two point five and three point five lie inside, outside और ऑन द सर्कल। एक पॉइंट आपको दिया हुआ है, तो कहता है कि एक पॉइंट है, वो पॉइंट क्या है, माइनस टू पॉइंट फाइव और थ्री पॉइंट फाइव। अभी पता नहीं मुझे कहाँ पर है वो पॉइंट, माइनस टू पॉइंट फाइव और थ्री पॉइंट फाइव, ये एक पॉइंट है, इसको हम पी ले लेते हैं। और सर्कल की जो इक्वेशन है वो है एक्स स्क्वायर प्लस में वाई स्क्वायर, इसका फर्स्ट पार्ट है x square plus y square equals to twenty five. तो ये जो सिंपलेस्ट फॉर्म थी सर्कल की, ये वो आ गई। सिंपलेस्ट फॉर्म में क्या होता है, यहाँ पर सिर्फ एक्स स्क्वायर होता है, वाई स्क्वायर होता है, इधर आप इसको आर स्क्वायर की फॉर्म में लिख दो, x square plus y square equals to में फाइव का स्क्वायर। तो इससे क्या हो गया, आपके पास सर्कल का सेंटर आ गया। सिंपलेस्ट फॉर्म में जो सेंटर होता है वो जीरो जीरो होता है, रेडियस होती है इसकी फाइव। तो यहाँ से हमें ये पता चल गया कि इस सर्कल के सेंटर से लेकर यहाँ तक का जो डिस्टेंस है ये फाइव यूनिट है, क्योंकि रेडियस फाइव आ गई है। अब आपको ये चेक करना है कि भाई ये वाला जो पॉइंट है, ये पॉइंट कहाँ पर है, सर्कल के अंदर है, सर्कल के बाहर है या सर्कल के ऊपर है। अगर मान लो ये पॉइंट मैं सर्कल के बाहर ले रहा हूँ कहीं, सिचुएशन देखो अलग अलग। अगर मैं ये पॉइंट पी जो है सर्कल के बाहर लेता हूँ और इसका डिस्टेंस मैं यहाँ सेंटर से निकालता हूँ तो इसकी लेंथ सेंटर जो रेडियस है उससे बड़ी आएगी। अगर ये पॉइंट पी मैं सर्कल के अंदर ले लेता हूँ तो इसकी जो लेंथ है वो कितना भी अंदर ले लूँ उसकी जो लेंथ है वो फाइव से कम आएगी। और अगर मैं ठीक सर्कल के ऊपर ले लूँ तो ये जो लेंथ है ये फाइव के बराबर आनी चाहिए। तो हम चेक कर लेते हैं कि जो हमारा पॉइंट है सेंटर जो है उससे लेकर पी तक का जो डिस्टेंस है वो कितना है। तो उसके लिए हम डिस्टेंस फार्मूला यूज़ कर लेते हैं। तो ज़ीरो माइनस ये यानी ज़ीरो प्लस ये हो गया और ज़ीरो माइनस थ्री पॉइंट फाइव। अब आप यहाँ से निकालो इसको, तो टू पॉइंट फाइव का स्क्वायर करेंगे सिक्स पॉइंट टू फाइव आ गया, प्लस में इसका स्क्वायर करेंगे ट्वेल्व पॉइंट टू फाइव आ गया। इन दोनों को ऐड करते हैं, ये आ गया भाई एटीन पॉइंट फाइव ज़ीरो। अब यहाँ से इसका स्क्वायर रूट हम निकालेंगे, कुछ भी निकालेंगे, लेकिन इसकी जो वैल्यू है वो फाइव से कम ही आएगी, क्योंकि फाइव का स्क्वायर क्या होता है ट्वेंटी फाइव, तो भाई ये तो ट्वेंटी फाइव से बहुत कम है, यानी जो इसकी वैल्यू आनी है वो लेस देन फाइव यूनिट आनी है। अब अगर ये लेस देन फाइव यूनिट आ गया तो कौन सी सिचुएशन बनी हमारी, ये वाली सिचुएशन बन गई है कि इसकी वैल्यू फाइव से कम आ रही है। इसका मतलब जो पॉइंट पी होगा, therefore P lies inside the circle, यानी ये जो पॉइंट पी है ये सर्कल के अंदर आएगा, ये बाहर नहीं हो सकता। ऐसे ही यहाँ पर इसका सेकंड पार्ट दिया हुआ है, उसको भी सेम इसी तरीके से आप कर लेंगे। रेडियस से बड़ा आएगा तो बाहर, रेडियस के बराबर आएगा तो सर्कल पर, और रेडियस से छोटा आएगा तो कहाँ पर आएगा, सर्कल के अंदर।
तो बच्चों क्वेश्चन नंबर सिक्स में कहता है find the find the centre and the radius of a circle. तो सर्कल का आपको सेंटर फाइंड करना है, रेडियस फाइंड करना है। तो यहाँ पर जो ये वाला क्वेश्चन आता है इस फॉर्मेट में जब आएगा तो इसमें आप कंपेयर करना है इसको, जो उसकी हमने सेंट्रल फॉर्म करी थी सर्कल की, compare with x minus h का whole square y minus k whole square equals to में आर का स्क्वायर। अब इससे देखो अगर आप कंपेयर करोगे तो यहाँ से आपके पास h की वैल्यू आएगी माइनस फाइव। साइन का जरूर ध्यान रखना, देखो यहाँ माइनस है, यहाँ पर क्या आ रहा है, प्लस आ रहा है। ये प्लस आ रहा है तो मतलब क्या हुआ, इस इक्वेशन को आप ऐसे लिख सकते हो ना, x minus minus five, standard format में बना दो, ये तो ठीक है ऐसे ही, और इसको लिख दो आप सिक्स का स्क्वायर। अब आप कंपेयर करोगे तो h की वैल्यू क्या आ रही है आपके पास, माइनस फाइव, यानी सेंटर क्या आ गया, सेंटर आ गया माइनस फाइव, और यहाँ से k की वैल्यू आ गई थ्री, और जो रेडियस है वो आ गया सिक्स। तो इस तरह से आपने सेंटर बता दिया, रेडियस बता दिया। अगर इक्वेशन ऐसे दी हुई है तो आपको क्या करना चाहिए, जो x वाली टर्म्स हैं उनको आप इकट्ठा करो, x square minus four x, y वाली टर्म है उनको इकट्ठा करो। अब यहाँ पर आपने एक टेंथ क्लास में मेथड पढ़ा था कंप्लीटिंग द स्क्वायर, वो मेथड यहाँ पर लगा दो। उसमें क्या करना होता है आपको, कोई ज़्यादा ऐसा मुश्किल नहीं है, x माइनस इसका हाफ कर लेना है फोर का, फोर का हाफ हो जाएगा टू, होल स्क्वायर करते हैं और फिर जो इसका हाफ आता है उसी का स्क्वायर माइनस कर देते हैं। ऐसे अब यहाँ पर देखो y माइनस एट, एट का हाफ करेंगे फोर हो गया, और फोर का स्क्वायर यहाँ पर माइनस कर देंगे माइनस फोर्टी फाइव। अब ये क्या बन गया आपके पास, x माइनस टू का स्क्वायर, फिर इसको ले लो आप y माइनस फोर का स्क्वायर। अब यहाँ पर जो टर्म है माइनस फोर होगी, minus sixteen, minus forty five, तो इन सबको आप उस साइड लेके जाओ, ऐड करो और ऐड करके उधर ले चल ले जाओ, तो ये बनेगा सिक्सटी फाइव। तो सिक्सटी फाइव को देखो हम ऐसे लिख सकते हैं ना, रूट सिक्सटी फाइव का होल स्क्वायर। मेरे को स्टैंडर्ड फॉर्मेट बनाना है इसलिए मैंने क्या करा, यहाँ पर स्क्वायर लगाना था। अब स्क्वायर लगाना है तो सिक्सटी फाइव का स्क्वायर रूट तो निकलेगा नहीं कुछ पूरा, तो हम क्या कर देते हैं, रूट लगा देते हैं। अब इसको फिर हम यहाँ स्टैंडर्ड फॉर्म से कंपेयर करेंगे तो h की वैल्यू यहाँ पर आपके पास टू है, k की वैल्यू फोर है और r की वैल्यू सिक्सटी फाइव है, रूट सिक्सटी फाइव। तो सेंटर आपका क्या बन गया, सेंटर आ गया टू एंड फोर, और r की वैल्यू तो आएगी यानी रेडियस तो आ गया रूट सिक्सटी फाइव। अब ये जो सेंटर और रेडियस निकालना है, देखो ये फॉर्मेट अगर दिया है तो यही बेस्ट है, इसी से आप सेंटर निकाल दो, रेडियस निकाल दो। लेकिन अगर ये फॉर्मेट दिया है तो इसका मैं दूसरा तरीका आपको और बता दे रहा हूँ कि उसमें आप कैसे निकाल सकते हो इसको। इसको आप कंपेयर करो इक्वेशन से, किससे, x square plus y square plus में टू जी एक्स प्लस में टू एफ वाई प्लस में c is equals to zero. अब यहाँ से आप क्या करो, कंपेयर करोगे तो देखो टू जी की जो वैल्यू है वो क्या है, माइनस फोर आ रही है। तो टू जी की वैल्यू अगर माइनस फोर है तो जी की वैल्यू कितनी हो गई, माइनस टू, और टू एफ की जो वैल्यू है वो कितनी हो गई, माइनस एट, तो एफ की वैल्यू हो गई माइनस फोर, और सी की वैल्यू हो गई आपके पास माइनस फोर्टी फाइव।
तो इस फॉर्मेट से अगर हम करते हैं तो सेंटर हमारा क्या बनता है, सेंटर बनता है हमारा minus G and minus F. तो जी की वैल्यू ऑलरेडी माइनस में है तो माइनस माइनस प्लस, और ये भी माइनस माइनस प्लस, तो सेंटर तो बन गया आपका टू और फोर, यही सेंटर आ गया। तो यहाँ पर थोड़े छोटे तरीके से निकल गया, जो आपको कन्वीनियंट लगता है वो मेथड आप यूज़ करो। अब आर निकालने के लिए हमारे पास यहाँ पर फार्मूला क्या था, आर का फार्मूला था आपके पास एफ का स्क्वायर प्लस जी का स्क्वायर माइनस सी। अब यहाँ पर एफ का स्क्वायर करेंगे, एफ क्या है आपके पास फोर, एफ लिख लो या जी लिख लो पहले, वो कोई दिक्कत नहीं है, अभी प्लस में है, माइनस वाले का ध्यान रखना कि वो गड़बड़ ना हो। तो एफ का स्क्वायर करोगे आ जाएगा सिक्सटीन, जी का स्क्वायर करेंगे आ जाएगा फोर, और ये आ गया आपके पास माइनस फोर्टी फाइव, ये माइनस ऑलरेडी साइन है तो ये आ जाएगा प्लस फोर्टी फाइव। ये क्या बन गया आपके पास रूट सिक्सटी फाइव, ये आपका आर आ गया। तो यहाँ पर आपको जैसे कन्वीनियंट लगे आप वो तरीका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन इस वाले अगर फॉर्मेट में दिया है तो यही बेस्ट है, इसमें फिर आपको जी एच में जाने की ज़रूरत नहीं है। अब यहाँ पर जो अगला क्वेश्चन है वो भी देखो, अगले दो पार्ट हैं वो भी आपको ऐसे ही करने हैं। तो हम क्वेश्चन नंबर सेवन पे चल रहे हैं, सिक्स के दोनों पार्ट आप बाकी अब इजीली आप कर सकते हैं। सेवन्थ क्वेश्चन में ये कहता है कि पहले तो आपको चेक करना है कि सर्कल की इक्वेशन है भी या नहीं है, या ऐसी पागल बना रहा है हमें कि हम सेंटर और रेडियस निकालने बैठ जाएं, हमें यही ना पता चले कि भाई ये सर्कल तो है ही नहीं। तो पहले हम ये पता कैसे करेंगे कि सर्कल है या नहीं। तो सबसे पहली जो इक्वेशन है उसको आप देखो, x square plus y square plus में x minus y. Seventh question का जो फर्स्ट पार्ट है उसमें यहाँ पर आपको दे रहा है कि ये x square plus y square plus में एक्स माइनस वाई। तो हम हमें पता कैसे चलेगा कि भाई ये सर्कल है या नहीं है? तो उसके लिए आपको क्या करना है, जो कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर है और कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर है ये आपका बराबर होना चाहिए। कोफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर और कोफिशिएंट ऑफ वाई स्क्वायर, अगर ये दोनों बराबर हैं तो इसका मतलब ये सर्कल है, इट रिप्रेजेंट ए सर्कल। अगर ये अनइक्वल हो गए तो फिर कह देना सीधा कि भैया सर्कल नहीं है, और सर्कल नहीं है तो हम सेंटर तो निकाल ही नहीं सकते, रेडियस तो निकाल ही नहीं सकते ना। तो अब यहाँ पर क्योंकि सर्कल आ गया तो आप इसको रेडियस और सेंटर दोनों निकालने पड़ेंगे। इसके लिए फिर जो अभी तरीका हमने बताया या तो वो यूज़ करो या फिर कंप्लीटिंग स्क्वायर करो, ठीक है। आई थिंक मेरे ख्याल जो जी और एफ वाला तरीका है वो ज़्यादा ठीक रहेगा। तो इसको अगर हम कंपेयर करते हैं तो टू जी की वैल्यू आपके पास आ गई है वन और टू एफ की वैल्यू आ गई है माइनस वन। सी यहाँ पर है नहीं तो सी की वैल्यू आ गई है ज़ीरो। तो यहाँ से जी की वैल्यू आप निकालोगे वन बाय टू, एफ की वैल्यू निकालोगे माइनस वन बाय टू, तो आपका जो सेंटर है सेंटर आ जाएगा वन बाय टू माइनस में और ये आ जाएगा प्लस में, ठीक है। ये सेंटर आ गया। अब रेडियस निकालेंगे, रेडियस होता है G square plus F square minus C, तो यानी जी का स्क्वायर करेंगे आप वन बाय फोर, ये भी वन बाय फोर, सी की वैल्यू तो ज़ीरो है ही, तो टू बाय फोर हो गया, टू बाई फोर यानी ये कैंसिल हो गया तो वन बाई रूट टू ये इसका रेडियस आ जाएगा फर्स्ट पार्ट का। ठीक है, अब इसी तरीके से आप देखो, अब यहाँ पर जो सेकंड पार्ट है, सेकंड पार्ट में भी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर दोनों का कोफिशिएंट सेम है, वन वन आ रहा है, यानी वो भी सर्कल है। तीसरा पार्ट है उसमें भी यहाँ पर टू एक्स स्क्वायर आ रहा है, टू वाई स्क्वायर आ रहा है, तो वहाँ पर भी कोफिशिएंट तो दोनों का सेम है, तो सर्कल तो वो भी है, लेकिन उसमें जो सेंटर वगैरह आपको वो निकालना पड़ेगा। वो हम कैसे निकालते हैं, इसका थर्ड पार्ट और समझ लेते हैं। इसमें कहता है टू एक्स स्क्वायर प्लस में two y square equals to five x plus seven y plus three. तो यहाँ से आपको क्या करना है, एक तो सारी सारी टर्म्स को इधर इकट्ठा कर लो, ये आ गया। अब यहाँ पर आप दिखा दोगे coefficient of x square equals to coefficient of y square, therefore it is circle. तो सर्कल तो ये बन गया। अब इसको जब आप कंपेयर करेंगे जी और एफ वाली इक्वेशन, तो उसमें यहाँ पर एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर होता है, यानी ये जो टू एस टू को आपको हटाना है। अब टू को हटाने के लिए क्या करेंगे, इसको फेंक तो नहीं सकते ना इधर उधर, तो इस टू को हटाने के लिए हमें क्या करनी है, बैलेंसिंग करनी है, या आप इसमें से कॉमन निकाल दो। टू को देखो अगर यहाँ से कॉमन निकालोगे तो ठीक है, यहाँ से तो निकल गया, अब यहाँ तो भाई टू है ही नहीं, तो कॉमन कैसे निकालें। तो ऐसी सिचुएशन में क्या करते हैं, जब टू कॉमन नहीं निकलता तो आप उसको टू को डिवाइड में लिख दो, भाई ऐसे नहीं तो ऐसे मानेगा, लेकिन निकलेगा तो सही। तो इस तरह से आपकी इक्वेशन बन जाएगी। अब ये इक्वेशन बनी। अब इसमें देखो यहाँ पर कि आपके पास जो आ, सर्कल का सेंटर आ रहा है वो क्या आ जाएगा, तो इसको आप कंपेयर करो किससे, टू एफ टू जी की जो वैल्यू है वो क्या होगी आपके पास, माइनस फाइव अपॉन टू, तो जी आ गया आपके पास माइनस फाइव अपॉन फोर। ऐसे यहाँ पर टू एफ की वैल्यू निकालो, ये आई आपके पास आ, कितनी, माइनस सेवन बाई टू, तो एफ की वैल्यू आ जाएगी माइनस सेवन अपॉन फोर और सी की वैल्यू होगी माइनस थ्री बाई टू। अब यहाँ पर आप एक चीज़ और आपको देखनी पड़ेगी, ठीक है, वो मैं आपको यहाँ इस क्वेश्चन में बताना भूल गया। एक चीज़ और देखनी पड़ेगी, कोफिशिएंट तो हम देखेंगे देखेंगे, साथ में हम क्या करेंगे, जी स्क्वायर प्लस में एफ स्क्वायर माइनस सी, इसकी जो वैल्यू है वो देखेंगे कि भाई इसकी वैल्यू नेगेटिव तो नहीं आ रही है। तो यहाँ पर हम पहले वही चेक कर लेते हैं कि उससे आर भी निकल जाएगा और हमारा चेक भी हो जाएगा। तो जी स्क्वायर प्लस में एफ स्क्वायर माइनस सी, ये वैल्यू आपकी पॉजिटिव आनी चाहिए। तो जी का स्क्वायर करोगे आप, कितना आ जाएगा आपके पास, ट्वेंटी फाइव अपॉन में सिक्सटीन, एफ का स्क्वायर करोगे तो ये आ जाएगा फोर्टी नाइन अपॉन में सिक्सटीन, और सी की वैल्यू ऑलरेडी माइनस है तो ये माइनस माइनस प्लस हो गया। तो देखो सारी वैल्यू पॉजिटिव आ रही है, यानी पॉसिबल है। तो अब इसको सिंप्लीफाई भी आप कर लो, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये कितना हो जाएगा, नाइन्टी एट हो जाएगा, नाइन्टी एट अपॉन में सिक्सटीन हो जाएगा।
ठीक है, तो 98 अपॉन 16 को आप सिंप्लीफाई करोगे, नाइन सिक्सटीन का तो स्क्वायर रूट 4 हो गया, 98 का स्क्वायर रूट हो जाएगा सेवन रूट टू और डिवाइडेड बाय 4। तो ये तो आपका बन जाएगा रेडियस। अब रह गया सेंटर। सेंटर और ये तो बड़े इजी हैं ही। सेंटर होता है माइनस जी माइनस एफ, तो ये हो जाएगा फाइव अपॉन फोर और सेवन अपॉन फोर। तो इस तरीके से आपका जो आंसर है वो निकल जाएगा। सेंटर आ गया हमारा five by four, seven by four और रेडियस आ जाएगा seven by four root two. ठीक है, तो आपको क्या चेक करना है, एक तो coefficient of x square y square check करना है, प्लस में आपको ये भी चेक करना है, इसका भी आप ध्यान रखेंगे, ये भी आपको चेक करना है कि इसकी वैल्यू ग्रेटर देन 0 आनी चाहिए। अगर ये दोनों केस होते हैं तो ये सर्कल की इक्वेशन बन जाएगी, अदरवाइज नहीं बनेगी। तो क्वेश्चन नंबर एट्थ पे चलते हैं। एट्थ में यहाँ पर क्या कहता है ये, क्वेश्चन नंबर एट्थ में कहता है find the value of P so that this is the equation of circle of radius 7 unit. अब यहाँ पर आपको एक इक्वेशन दी हुई है। इक्वेशन क्या दी हुई है, कहता है x square plus y square, x square plus y square plus में एट एक्स प्लस में टेन वाई एंड प्लस में p is equals to zero. ये सर्कल की इक्वेशन है और इसका जो रेडियस है वो कहता है 7 यूनिट है। तो यहाँ से रेडियस की हम वैल्यू अगर डायरेक्ट लें तो हमें जी और इसकी के की एफ की वैल्यू चाहिए। तो यहाँ से फिर आप कंपेयर करते हो तो टू जी की वैल्यू आपके पास यहाँ पर 8 आ रखी है, तो जी की वैल्यू आ गई आपके पास 4 और टू जी की वैल्यू यहाँ 10 है, सॉरी टू एफ की, तो एफ की वैल्यू होगी 5 और सी की वैल्यू होगी आपके पास पी। तो जो रेडियस है उसका फार्मूला होता है भाई स्क्वायर रूट ऑफ जी का स्क्वायर, एफ का स्क्वायर, एफ का स्क्वायर माइनस में सी, ये होता है। स्क्वायरिंग बोथ साइड कर देते हैं, आर की जगह यहाँ पर क्या आ जाएगा 7 आ जाएगा। अब स्क्वायरिंग करेंगे तो यहाँ तो 49 हो गया, यहाँ पर ये 16 प्लस में 25 माइनस में पी, इस पी को आप इधर लाएंगे तो इसको उधर लेके जाओ, इन दोनों को ऐड करो, 41 माइनस में 49, तो पी की वैल्यू आ गई आपके पास माइनस एट। तो यहाँ पर इस क्वेश्चन में यहाँ तक, इस पार्ट में हम यहाँ तक करते हैं आज, बाकी के क्वेश्चन इसके नेक्स्ट पार्ट में करते हैं। काफ़ी सारे क्वेश्चन दिए, 27 क्वेश्चन हैं, तो कोशिश करेंगे नेक्स्ट पार्ट में जितने ज़्यादा क्वेश्चन हो सकते हैं। तो आज के इस पार्ट में इतना ही। Thanks to all of you.